नुश्का दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे और आज इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं उत्राखंड का हेल स्टेशन ओली अगर आप गर्मी में भी सर्दी का एसास लेना चाहते हैं तो एक बार ओली जरूरत जाईएगा यहां इस वक्त ठंड हो रही है और टूरिस्ट आपको स्वेटर में नज़राएंगे उत्राखंड में स्थित ओली को भारत का मिनी स्विजलेंड भी कहा जाता है क्योंकि यहां की प्राकर्तिक और नैसर की खुबसूरती टूरिस्टों के दिलो दिमाग में उतर जाती है ओली हील स्टेशन बद्रिनाथ के रास्ते में स्थित है यहां एसिया के सबसे लंबी केवल कार है जो की 4 किलोमेटर लंबी है इस केवल कार में बैटकर परियाटक ओली के अधभूत प्राकर्तिक द्रिश्यों का आनन्द लेते हैं और बरफ सेड की चोटियों को देख सकते हैं देवदार और चीड के वरिक्ष सेव के बाग इस हील स्टेशन की सुन्दरता में चार चान लगाते हैं दिली से ओली की दूरी करीब 504 किलोमेटर है गड़वाल चेतर के चब ओली जिली में स्थित यह हील स्टेशन स्मूदरतल से 3000 मीटर की उचाई पर स्थित है यहां से टूरिस्ट कई प्रवत स्रंखलाओं को देख सकते हैं ओली से परियटक नंदा देवी परवत, नागा परवत, डूंगिरी, बीथट ओली, निकान्थ हाती परवत और गोरी परवत को देख सकते हैं गर्मियों में ओली बड़ी तादाद में टूरिस्ट ट्रेकिंग के लिए आते हैं यहाँ ओली से जोशी मठ का ट्रेक सबसे लोग पर ये ट्रेक है बड़ी संख्या में स्किंग, गतिवीदी के लिए टूरिस्ट इस हेल स्टेशन की शेयर करते हैं परियटक ओली में पैरा गलाइडिंग भी कर सकते हैं ओली के पास कई तीरस्थल हैं जिसपे आदी गुरु संकराचारिय की तब स्तरली, जोशी मठ, नंद प्रियाग और रूद्र प्रियाग हैं तो आईए अब जान लेते हैं ओली कैसे जाएं अगर कोई परियटक फ्लाइट से ओली जाना का प्लाइन बना रहे हैं तो उनको देहरादून के जोली ग्रेंट एरपोर्ट के लिए अपने नजदी की एरपोर्ट से फ्लाइट पकड़ने होगी जो ओली से करीब 270 किलोमेटर की दूरी पर स्थित ओली का सबसे नजदी की एरपोर्ट है भारत की बहुत सारे बड़े शहरों से देहरादून के जोली ग्रेंट एरपोर्ट के लिए फ्लाइट अपनी उड़ाने भरती हैं देहरादून से ओली जाने के लिए टेक्सी और बस दोनों परकार की साधनों की सुविधा उपलब्द कराई गई है ओली ट्रिट की सुरुवार्ट ट्रेंट से करने वाले परेयटकों को सबसे पहले हरीदवार और देहरादून रेलवे स्टेशन पर आना होगा जो ओली का सबसे निकटतम रेलवे स्टेशन है हरिदवार और देहरादून रेलवे स्टेशनों से ओली के बीच की दूरी 28 और 295 किलोमेटर के करीब है उत्राखंड के इन दोनों शहरों से ओली के बीच की सफर तै करने के लिए बस और टैकसी दोनों की सुविता उपलब्द कराई जाती है उत्राखंड के ये दोनों रेल्वे स्टेशन देश के कई छोटे बड़े सहरों से जुड़ा हुआ है अगर आप ओली ट्रिप की सुरुवात बस्त के द्वारा दिल्ली से कर रहे हैं तो आपको बता दें कि दिल्ली से ओली का सबसे क्रीबी बस्टेंब जोशी मठ है जोशी मठ की दूरी ओली हिल स्टेशन से मातर 6-7 किलोमेटर है उत्राखंड रोडवेज के बस साथ साथ कुछ प्राइवेट बस भी दिल्ली से आपको हरिदवार, रिशी केस और देरा दून जानने के लिए मिल जाएंगी तो ये जानकारी थी आज उत्राखंड के ओले हिल स्टेशन के बारे में उमिद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होंगी अगर और भी आप प्रेटन सतलों के जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा